akhilesh yadav द्वारा कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेजे जाने से समाजवादी पार्टी के तमाम नेता नाराज हैं। तमाम नेता खुलकर अपनी नाराजगी भी जता रहे हैं। सबसे ज्यादा नाराजगी पार्टी के राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ नेता कुंवर रेवती रमण सिंह के समर्थकों में है। उन्हीं समर्थकों में एक हैं विजय वैश्य जी, प्रयागराज में महानगर के उपाध्यक्ष हैं, कई बार पार्षद भी रहे हैं, बड़े वरिष्ठ नेता हैं। आपने समाजवादी पार्टी छोड़ दी कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेजे जाने के लिए?
जी हाँ, बिल्कुल मैंने छोड़ दिया। मुझे ये लगा कि जो पुराने लोग हैं अब उनका समाजवादी पार्टी में कोई सम्मान नहीं है। चालीस साल से कुंवर साहब थे और पार्टी को सींचने में, बढ़ाने में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बीस साल मुझके मुझको हो गया, बीस साल से मैं पार्टी में हूँ, लेकिन मुझको ये बड़ा बहुत बुरा लगा और बहुत दिक मतलब हमें ये लग रहा है कि साहब ये हो क्या रहा है समाजवादी पार्टी में, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कपिल सिब्बल को आपको टिकट देने की कौन सी ज़रूरत पड़ गई? अरे भाई, अगर टिकट देना था तो राज्यसभा में दोबारा जब आपने बात किया, कुंवर साहब से कहा कि हाँ कुंवर साहब जो है आपको टिकट देंगे, तो कुंवर साहब को टिकट देना चाहिए था।
तो आपकी नाराजगी कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेजे जाने के खिलाफ है।
और बिल्कुल, और मेरा तो ये कहना है कि अगर ईडी का या कहीं पे सीबीआई का कहीं पे कोई जाल पड़ता है, कोई शिकंजा पड़ता है, तो तमाम सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं, उनको हायर करते हैं और हायर करके अपना केस कराते। ये जनाधार इनका खसक रहा है और जब इनका जनाधार खसक रहा है तो हम लोगों को लग रहा है कि क्या मतलब है फिर जो है पार्टी को सींचने का।
मतलब आपका आरोप है कि अखिलेश यादव ने कपिल सिब्बल को इसलिए राज्यसभा भेजा कि कल को अगर सीबीआई का, ईडी का छापा बजता है तो वो उनको बचाएंगे।
और, और वो करेंगे क्या? कपिल सिब्बल का काम क्या है? कपिल सिब्बल कर क्या सकते हैं? कपिल सिब्बल कोई नेता तो है नहीं, कोई जनाधार वाले नेता नहीं है, तो पार्टी को तो जनाधार वाले नेता की ज़रूरत है, किसी वकील की कहाँ ज़रूरत है? और वकील की ज़रूरत है तो वकील तो हज़ारों की संख्या में, सैकड़ों की संख्या में सुप्रीम कोर्ट में एक से एक वकील पड़े हुए हैं।
समाजवादी पार्टी में ही लीगल सेल है।
हाँ, लीगल सेल है। और नहीं, आप हायर कर सकते हैं दूसरे वकीलों को, बड़े वकीलों को हायर कर सकते हैं।
आपने जो पार्टी से इस्तीफा दिया है, पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा दिया है, पद से इस्तीफा दिया है, वो कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेजे जाने के विरोध में दिया है या कुंवर रेवती रमण सिंह को दोबारा राज्यसभा नहीं भेजा गया इसलिए दिया है आपने?
बिल्कुल, हाँ। नहीं, बात तो दोनों लगभग वही है कि कपिल सिब्बल जो है, कपिल सिब्बल की जगह कुंवर रेवती रमण सिंह को आपको टिकट देना चाहिए। कुंवर रेवती रमण सिंह जो है होते, अरे आपने रिपीट किया जावेद खान को, जो भी उनको रिपीट जब किया तो इनको रेवती रमण को रिपीट करने में क्या दिक्कत थी आपको?
रेवती रमण आज भी शेर हैं और इधर यूपी में उनका ऐसा नहीं कि केवल इलाहाबाद में उनका वर्चस्व है, बनारस चले जाइए और तमाम जिलों में उनका वर्चस्व है और पार्टी।
अच्छा, पहले भी ये खबरें आती रही कि अखिलेश यादव जो है वो मुलायम सिंह के जो पुराने साथी हैं, चाहे वो कुंवर रेवती रमन सिंह हों या दूसरे लोग हों, उनका सम्मान नहीं कर रहे हैं।
हाँ, ये ये यही इसीलिए तो खबर आना शुरू हो गई, क्योंकि जो पब्लिक ने देखा ना इस चीज़ को तो उनको लग रहा है कि नहीं साहब ये तो बहुत गलत हो रहा है। तो ये
तो सीधे सीधे अखिलेश यादव के नेतृत्व पर सवाल आप लोग उठा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, अखिलेश यादव के नेतृत्व पे हम लोग सवाल उठा रहे हैं और हम ही लोग नहीं उठा रहे हैं, बहुत लोग उठा रहे हैं। जिस आप भी आज जो है अखबार में जब छपा कि जो है विजय वैश्य जो इस्तीफा दे रहे हैं, तो तमाम फेसबुक पे और तमाम लोग हमारी दिन भर से सुबह से फ़ोन आ रहा है कि साहब मैं भी इस्तीफा दे रहा हूँ, मैं भी इस्तीफा दे रहा हूँ, मेरे मुझको भी अपने साथ रखिए, मुझको भी अपने साथ रखिए। तो क्या
तो रेवती रमन जी को राज्यसभा नहीं भेजा गया, आप नाराज होकर इस्तीफा दे रहे हैं, लेकिन खुद उन्होंने चुप्पी साध रखी, वो तो कुछ नहीं बोल रहे हैं।
नहीं, उन्होंने चुप्पी क्या साथ रखी है, अब वो बड़े नेता हैं, अब ये तो वो जाने उनका क्या है, है लेकिन तकलीफ तो उनको भी बहुत है और उन्हीं को तकलीफ नहीं, उनके क्षेत्र के जितने लोग दो बार लोकसभा से चुनाव जीते हैं, तो पाँच पाँच कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो सारे लोग उनसे के लिए बहुत ज़्यादा अखिलेश यादव जी से नाराज़ हैं।
तो आने वाले दिनों में उनके जो और समर्थक हैं वो भी समाजवादी पार्टी से दूरी बना सकते हैं, इस्तीफा दे सकते हैं, छोड़ सकते हैं।
बिल्कुल, एक एक सौ दस परसेंट, सौ परसेंट की बात नहीं कर रहे, एक सौ दस परसेंट उसको काफ़ी बड़ी संख्या में लोग, हम तो कहेंगे कि लाख की संख्या पहुंचेगी, लाख की संख्या पहुंचेगी जिस दिन कुंवर साहब इस पार्टी को टाटा कर लेंगे।
तो ऐसा है क्या कि वो भी पार्टी को टाटा करने वाले हैं?
अब, अब करना चाहिए उनको, जब आप हमको 40 साल उनको हो गया, जब आप सम्मान नहीं दे रहे हैं, कहीं कुछ नहीं कर रहे हैं, तो वो कर, मतलब जो राजनीति जिसने किया है जीवन से, तो वो उसको राजनीति तो आज भी चाहिए और आज भी राजनीति में ही जिंदा रहेगा। अब उसको आप साइड कर देंगे तो कर, करेगा क्या फिर तो?
अच्छा, बस एक आखिरी सवाल आप ये बताइए कि आपने समाजवादी पार्टी छोड़ी, पद छोड़ा, तो कुंवर रेवती रमन सिंह को आपने जानकारी दी थी, उनकी सहमति है?
हाँ, कुंवर साहब को तो जानकारी है ही है, कुंवर साहब को जानकारी है ही है कि जो है विजय वैश्य जो है पार्टी छोड़ रहे हैं, और उन्होंने कोई नहीं, उन्होंने रोका भी नहीं, उन्होंने टोका भी नहीं, और वो जान रहे हैं कि विजय वैश्य खुद एडवोकेट हाई कोर्ट इलाहाबाद हैं, तो वो खुद ही समझ रहे हैं इस चीज़ को, और हम खुद इंडिपेंडेंट पार्षद हुए हैं।
उन्होंने रोका भी नहीं।
मैं कोई सम...
तो अखिलेश यादव ने कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेजा और उनके बदले रेवती रमन सिंह का टिकट काटा गया। इससे रेवती रमन सिंह नाराज बताए जा रहे हैं। उनके तमाम समर्थक इसी तरीके से खुलकर अब इस्तीफा भी देने लगे हैं। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।